नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ चंदन पटेल और देखिए आज मैं कुछ ऐसे पाँच स्टॉक के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिस पे रिटेल निवेशक की ज़्यादा नज़र रहती है। चलिए पहला स्टॉक है ट्राइडेंट। अगर हम इसके बारे में बात करें तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि टेक्सटाइल में काम करती है। अगर हम इस स्टॉक के बावन बिग हाई की बात करें तो सत्तर रुपये का बावन बिग हाई है। बावन बिग लो की बात करें तो इकतीस रुपये का बावन बिग लो है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो सत्रह हज़ार एक सौ छियालीस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर हम शेयर होल्डर्स की बात करें तो ज़बरदस्त शेयर होल्डर्स है, अट्ठारह पॉइंट एट लाख शेयर होल्डर्स है। देखिए डिविडेंड उतना ज़्यादा कुछ खास नहीं है, one point zero seven percent है, लेकिन यहाँ पे आपको रिटर्न जो है वन ईयर में वो आपको माइनस छत्तीस परसेंट देखने को मिले। वन मंथ में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला है। देखिए ये कंपनी हाल फिलहाल में देखिए स्प्लिट हुई थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जो इसका फेस वैल्यू है ये इसने चेंज किया है 2019 में, और इसीलिए इस स्टॉक में अभी जो करंट भाव चल रहा है वो चौंतीस रुपये नब्बे पैसे का है। अगर मैं यहाँ पे आपको वनडे का चार्ट लगा के दिखाऊं तो आपको देखने को मिलेगा कितनी ज़बरदस्त इस स्टॉक में करेक्शन देखने को मिला है। मंथली चार्ट लगाऊंगा तो वहाँ पे आपको और भी अच्छे समझ में आएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं वन मंथ में इस स्टॉक का अगर बावन बिग लो की बात, सॉरी यहाँ पे लो की बात करें तो दो हज़ार उन्नीस बीस के लगभग बीस के करीब ये स्टॉक का भाव चार रुपये था। देखिए मैं स्प्लिट होने के बाद की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, चार रुपये था और वहाँ से ये स्टॉक दौड़ते दौड़ते लगभग सत्तर रुपये के आसपास चला गया। आप देख रहे हैं सत्तर रुपये के आसपास, वहाँ से करेक्शन होके ये स्टॉक फिर से चौंतीस रुपये आया है एक अच्छे लेवल पे। यहाँ पे आप स्विंग ट्रेडिंग मतलब आप यहाँ पे बॉक्स ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बताता हूँ। देखिए जो नेक्स्ट स्टॉक है वो हमारे लिस्ट में है धानी सर्विसेज, जो कि आपको 72% के आसपास डिस्काउंट पे मिल रहा है, मतलब एक साल में 72% माइनस रिटर्न दिया है। और अगर हम बात करें तो ये भी कंपनी एक स्मॉल कैप है जो कि इन्वेस्टिंग बैंकिंग एंड ब्रोकरेज में ये काम करती है। वन बावन वीक हाई की बात करें तो सत्रह सौ सॉरी एक सौ अठहत्तर रुपये के आसपास बावन वीक हाई है। और बावन वीक लो की बात करें तो अट्ठाईस रुपये का है। मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ही छोटी हो गई है, लगभग दो हज़ार छः सौ पचपन रुपये की। शेयर होल्डर्स की बात करें तो 2.1 लाख शेयर होल्डर्स हैं। और यहाँ पे अगर हम धानी की बात करें तो देखिए ये लगभग आपको यहाँ पे सैंतालीस रुपये पचास पैसे के आसपास ये मिल रहा है। तेज़ी इस स्टॉक में देखने को मिल रही है, वन डे की ये तेज़ी है, आप देख सकते हैं, क्योंकि ये बॉक्स ट्रेडिंग कर रहा है लगभग, तो आपको यहाँ पे माल ज़रूर दबोचना चाहिए क्योंकि ये फिर से साठ रुपये के आसपास जाने की कोशिश कर सकता है।
और अगर मैं मंथली चार्ट लगाऊँ तो आपको देखने को मिलेगा कि ये स्टॉक कितना पिटा है और कितना गिर चुका है। देखिए लगभग आठ सौ रुपये से ये स्टॉक कहाँ तक चला आया है, देख आप पा रहे हैं आप, चालीस रुपये पे आ गया है। देखिए आठ सौ से करेक्शन होके चालीस रुपये के सैंतालीस रुपये के आसपास आपको ये मिल रहा है, ठीक है ना। देखिए जो हमारे लिस्ट में आ, तीसरे स्टॉक पे आ, नंबर पे है, उस स्टॉक का नाम है वक्रांगी लिमिटेड, जो कि एक स्मॉल कैप है और आउट सोर्सेज ये आ, सर्विस काम करती है। और अगर हम इस स्टॉक की बाउंड वीक हाई की बात कर ले तो छियालीस रुपये का है और बाउंड वीक लो की बात करें तो ये तेईस रुपये के आसपास बाउंड वीक लो है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो इकतीस सौ अठहत्तर करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। शेयर होल्डर्स की बात करें तो दो लाख शेयर होल्डर्स हैं। देखिए डिविडेंड उतना ज़्यादा कुछ खास नहीं है, रिटर्न यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है एक माइनस में रिटर्न। देखिए अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो ये अभी लगभग तीस रुपये के आसपास यहाँ पे ट्रेड हो रहा है। और अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो देखिए ये आ, हम यहाँ पे देख देख रहे हैं कि जो वन डे का चार्ट है, वन डे के चार्ट में ये स्टॉक तीन दिन से ये अपर ट्रेंड के आसपास है, केवल आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे मंथली की बात करें तो देखिए कितना स्टॉक करेक्शन हो गया, जो कि आप बॉक्स ट्रेडिंग के बेसिस पे आप यहाँ पे माल उठा सकते हैं। आप स्विंग ट्रेडिंग अगर आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे माल उठा के एक अच्छा स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छे प्राइस पे मिल रहा है। अगर यहाँ से तेज हुआ तो लगभग पचास साठ रुपये के आसपास ये जाने की कोशिश ज़रूर करेगा। देखिए जो हमारे लिस्ट के चौथे नंबर पे स्टॉक है उसका नाम है इंडिया बुल रियल एस्टेट, जो कि एक स्मॉल कैप है, रियल एस्टेट में इंडस्ट्री में काम करती है। बाउंड वीक अगर हाई की बात कर ले तो एक सौ तिरालीस रुपये का, एक सौ तिरासी रुपये का बाउंड वीक हाई है, बाउंड वीक लो अट्ठावन रुपये का है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो चार हज़ार तीन सौ छः करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। शेयर होल्डर्स की बात करें तो three point three lakh share holders हैं। देखिए डिविडेंड उतना ज़्यादा कुछ खास देती नहीं है। अगर हम यहाँ पे रिटर्न की बात करें तो वन ईयर में लगभग फिफ्टी थ्री परसेंट का माइनस रिटर्न है। वन मंथ में थोड़ा सा यहाँ पे आपको तेज़ी देखने को मिल रही है। ये इक्यासी रुपये का भाव पे अभी ये स्टॉक चल रहा है। और अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो एक बहुत ही बढ़िया लेवल पे है। आपको यहाँ पे अगर बाइंग करना हो तो आप बाइंग यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए ये अभी अपर ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, क्योंकि बहुत दिन से इस स्टॉक में डाउन ट्रेंड चल रहा था। चलिए मैं मंथली चार्ट लगा के आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इस स्टॉक में गिरावट हुई है और क्या सिचुएशन है, आपको इस स्टॉक में बाइंग करना चाहिए नहीं करना चाहिए। देखिए सबसे पहली बात है कि अगर ये बॉक्स ट्रेडिंग में अगर आपको ये मिलता है तो आपको ज़रूर माल उठा लेना चाहिए। देखिए यहाँ पे मंथली चार्ट लग गया है और आप देख सकते हैं किस तरीके से ये सिचुएशन है, जो कि साठ रुपये का यहाँ पे लो आपको देखने को मिल रहा है और उसी के आसपास कुछ 2020 के आसपास ये मिला था। और फिर से ये स्टॉक लगभग एक सौ पंचानवे रुपये के आसपास गया था और अभी फिर से ये स्टॉक एक ऐसे ही लेवल बना रहा है। देखिए यहाँ पे जो कैंडल आपको देखने को मिल रही है, सेम कैंडल यहाँ पे भी देखने को मिल रही है, थोड़ा बहुत आपको थोड़ा सा डिफरेंट देखने को मिल रहा है, बाकी आपको यहाँ पे भी तेज़ी देखने को मिल सकती है। देखिए जो लास्ट स्टॉक है उसका नाम है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस, जो कि एक बहुत ही बढ़िया है swingtrade और फास्ट मूवमेंट को लेकर। और यहाँ पे अगर हम बाउंड बिग हाई की बात कर ले तो लगभग 279 का बाउंड बिग हाई है, बाउंड बिग लो लगभग 89 का है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ का है। शेयर होल्डर्स की बात करें तो लगभग 5.5 लाख शेयर होल्डर्स है। देखिए अगर हम यहाँ पे वन ईयर रिटर्न की बात करें तो लगभग माइनस थर्टी नाइन परसेंट का रिटर्न है और ये वन ईयर में लग सॉरी वन मंथ में लगभग नौ परसेंट का आपको यहाँ पे रिटर्न देखने को मिल रहा है। भले से ये स्मॉल कैप कंपनी है लेकिन तेज़ी इस स्टॉक में बहुत ही ज़्यादा होती है और गिरावट भी उतनी ज़्यादा होती है। जितनी तेज़ इसमें स्टॉक में तेज़ी होती है उतनी तेज़ इस स्टॉक में गिरावट होती है। तो देखिए एक सौ अड़तीस रुपये के भाव पे चल रहा है, लगभग बारह परसेंट तेज़ है ये स्टॉक। अगर हम यहाँ पे मंथली चार्ट की बात करें तो देखिए किस हिसाब से इस स्टॉक में आ, मतलब एक गिरावट मिली है, नौ सौ रुपये से लेके हज़ार रुपये से लेके ये लगभग एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास ये आ चुका है। और अगर यहाँ पे मैं मंथली वन डे की बात करूँ तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इस स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिल रही है। और अगर मैं यहाँ पे वीकली चार्ट लगाऊँ तो आपको देख रहे हैं कि वीकली चार्ट में ये स्टॉक अपर ट्रेंड ही है, तो आपको इस स्टॉक में ज़रूर नज़र बना के रखनी चाहिए। देखिए पांचों स्टॉक है, आ, पहला स्टॉक है इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस, ठीक है, और दूसरा है India bull real estate, same उसी ग्रुप की कंपनी है। तीसरी जो कंपनी है वक्रांगी है, और चौथी जो कंपनी है धानी सर्विसेज है, और पांचवी जो कंपनी है ट्राइडेंट है। देखिए हर एक रिटेल निवेशक का मानना है कि अगर मैं ट्राइडेंट लेता हूं तो मेरे को अच्छा रिटर्न मिलेगा, तो ये बात सही है। अगर एक अच्छे लेवल पे आप लेंगे तो आपको ट्राइडेंट में भी एक अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा, और अगर धानी सर्विसेज में लेना चाहते हैं तो भी एक अभी बहुत ही अच्छे लेवल पर मिल रहा है। अगर इस लेवल पर अगर आप लेते हैं तो भी आपको एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। देखिए वक्रांगी थोड़ा सा वेट करके आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, या अभी भी इन्वेस्ट करके आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। इंडिया बुल रियल एस्टेट जो कि आप इस स्टॉक में भी थोड़ा सा वेट करिए फिर आप पैसा लगाइए, और इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में इसमें भी आप थोड़ा वेट करके पैसे लगा सकते हैं, या तो इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस और इंडिया बुल रियल एस्टेट दोनों में आप अभी पैसे लगा सकते हैं। आप स्टॉप लॉस लगा के लगाएं तो, ठीक है ना। लेकिन ट्राइडेंट और ये धानी सर्विसेज में आप अभी भी पैसे लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन स्टॉप लॉस आपका रेडी रहना चाहिए, ठीक है ना। Okay, thank you friend.